Welcome to exam guruji by arvind sir. दोस्तों आपको बता दें कि science का स्पेशल क्लास आज से TOPIC WISE स्टार्ट हो गया है। फर्स्ट क्लास है जो कि प्रकाश लाइट से है। इसमें प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का अपवर्तन, वर्ण विक्षेपण, अवतल लेंस, उत्तल लेंस, दूर दृष्टि, निकट दृष्टि सभी को कवर किया जाएगा इसमें। अब दोस्तों अगर आप हमारे साथ जुड़ें तो आपको अब नहीं भूलने दूंगा और 22 में आपको सरकारी नौकरी दिलाकर ही मानूंगा। इस क्लास का नाम है बुलेट क्लास। दोस्तों आप इस पूरे क्लास को देखिए, फिर आप अंत में बताना कि ये क्लास आपको कैसी लगी। सबसे पहले हम जानेंगे कि प्रकाश क्या है। सबसे पहले हम जानेंगे कि प्रकाश क्या है। तो प्रकाश ऊर्जा का एक ऊर्जा का ही एक रूप है जिससे या जिसके द्वारा हमें वस्तुओं को देखने की अनुभूति होती है। वास्तव में प्रकाश विद्युत चुंबकीय अनुप्रस्थ तरंगे हैं या अनुप्रस्थ तरंग है। तो प्रकाश ऊर्जा का एक रूप है जिसके द्वारा हम वस्तुओं को देखने की अनुभूति होती है या हम वस्तुओं को देख सकते हैं, और यह एक विद्युत चुंबकीय अनुप्रस्थ तरंग है। दोस्त आगे हम बात करेंगे, अगर प्रकाश के आधार पर वस्तुओं को निम्न प्रकार से बांटा गया है। पहला है प्रदीप्त वस्तुएं। पेपर में पूछा जा सकता है इनमें से कौन सी प्रदीप्त वस्तुएं नहीं हैं, इसलिए पूरा ध्यान से पढ़ना आपको। प्रदीप्त वस्तुएं वह जो स्वयं के प्रकाश से प्रकाशित हों, जो स्वयं प्रकाश दें। कहने का मतलब है जो स्वयं के प्रकाश से प्रकाशित हों उन्हें प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं। जैसे सूर्य स्वयं खुद को जलता है, खुद प्रकाश देता है। विद्युत बल्ब, विद्युत बल्ब एक साथ है दोस्त, विद्युत बल्ब इस तरह जो होंगे वो स्वयं को प्रकाश देते हैं, वे प्रदीप्त वस्तुएं कहलाते हैं। अप्रदीप्त वस्तुएं समझिए कि वे वस्तुएं जिनमें स्वयं का प्रकाश नहीं होता है परंतु प्रकाश पड़ने पर दिखाई देने लगती हैं, उन्हें अप्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं। जैसे कुर्सी, कुर्सी पर जैसे आप प्रकाश मारेंगे कुर्सी दिखेगी अगर रात में, मेज, किताब आदि, ये अप्रदीप्त वस्तुएं कहलाती हैं। तो आशा करता हूँ प्रदीप्त और अप्रदीप्त वस्तुएं आप समझ गए होंगे। आगे पारदर्शक वस्तुएं, पारदर्शक वस्तुएं जिनसे होकर प्रकाश किरणें पार निकल जाती हैं, जैसे शीशा। शीशे में अगर आप इधर से लाइट मारेंगे तो प्रकाश इधर निकल जाएगा। जैसे यह मैंने एक टार्च या दोस्तों बल्ब रखा है, बल्ब के अंदर प्रकाश है लेकिन ये बाहर भी प्रकाश फैला देता है, तो इसे हम कहते हैं पारदर्शक वस्तुएं। तो इस तरह आपको पता करना है कि पारदर्शक पस-, वस्तुएं क्या-क्या हैं, क्या प्रदीप्त हैं, कौन सी अप्रदीप्त हैं। आशा करता हूं आप समझ रहे होंगे। अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत के तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे प्रकाश की चाल, दोस्तों ध्यान से देखेंगे कि भिन्न भिन्न माध्यमों में प्रकाश की चाल भिन्न भिन्न होती है। वायु तथा निर्वात में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है। सबसे ज़्यादा प्रकाश की चाल होती है निर्वात में। और दोस्तों आगे हम आपको बता दें कि माध्यम के अपवर्तनांक पर निर्भर करती है। यह प्रकाश जो होता है, प्रकाश जो होता है वह माध्यम के अपवर्तनांक पर निर्भर करती है। जिस माध्यम का अपवर्तनांक जितना अधिक होता है उस प्रकाश के चाल उतना ही कम होता है। जिसका अपवर्तनांक जितना अधिक होगा उसके प्रकाश का चाल उतना ही कम होगा। अब हम बात करेंगे सूर्य ग्रहण। सूर्य ग्रहण तो जब चंद्रमा सूर्य तथा पृथ्वी के बीच में आ जाता है, जब चंद्रमा, ये देखिए, सूर्य तथा पृथ्वी के बीच में आ जाता है तो इस स्थिति में सूर्य ग्रहण कहते हैं। और ये ध्यान से पढ़िएगा तो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक नहीं पहुँच पाता है और तब इस स्थिति को क्या कहते हैं? सूर्य ग्रहण। बीच में चंद्रमा आ गया, अब सूर्य का प्रकाश यहाँ आ रहा है इसलिए पृथ्वी पर नहीं पहुँच पा रहा है। इस समय को हम सूर्य ग्रहण कहते हैं। इस प्रक्रिया को हम सूर्य ग्रहण कहते हैं। चंद्र ग्रहण जब पृथ्वी सूर्य तथा चंद्रमा के बीच आ जाता है तब सूर्य से निकलने वाला प्रकाश चंद्रमा पर नहीं पाता है। ऐसी स्थिति में हम चंद्र ग्रहण कहते हैं या कहलाता है। देखिए यहाँ पे सूर्य यहाँ है, बीच में पृथ्वी आ गया, अब प्रकाश यहाँ पहुँच गया, चंद्रमा के पास नहीं पहुँचा। इस स्थिति को हम चंद्र ग्रहण कहते हैं। दोस्तों कितना मेहनत करने के बाद एडिटिंग किया गया। अगर आप इस मेहनत को अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर देना। इसमें मैं आपको बता दूं कम से कम अगर 2000 व्यू मैं पहले बता दे रहा हूं और 500 लाइक आएगा तो दूसरी वीडियो लेकर आऊँगा, क्योंकि मुझे भी जॉब करना होता है, समय नहीं मिलता। आप लोगों के प्यार की बदौलत वीडियो आती है। आप लोग सपोर्ट करेंगे तो दूसरी वीडियो 100% आने वाली है। अगले आगे देखिए क्या क्या है। प्रकाश का परावर्तन। जब प्रकाश किसी चिकने या चमकदार पृष्ठ पर पड़ता है तो इसका अधिकांश भाग विभिन्न दिशाओं में वापस लौट जाता है। इस प्रकाश की इस प्रकार किसी पृष्ठ से या इस प्रकाश को किसी पृष्ठ से टकराकर प्रकाश के वापस लौटने की घटना को प्रकाश का परिवर्तन कहते हैं। अब दोस्तों हम आपको समझाते हैं, पहले ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे प्रकाश के आने वाले, प्रकाश को आने वाले किसी एक बिंदु पर, प्रकाश के आने वाले किसी एक बिंदु पर आपतित किरण कहते हैं और लौट जाने वाले बिंदु को आ लौट जाने वाले उसी दिशा में, फिर उसके विपरीत दिशा में लौट जाने वाले को परावर्तित किरण कहते हैं। और जो बीच में होता है, इसके जो बीच में आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच में जो बनता है उसे हम अभिलंब कहते हैं। पेपर में पूछा जाता है आपतित किरण और अभिलंब के बीच में कौन सा कोण बनता है, तो बनता है आपतन कोण। और पेपर में पूछा जाता है परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच में मिलकर कौन सा कोण बनता है, तो परावर्तन कोण बनता है। पेपर में पूछा जाएगा जरूर दोस्त, पूछा जाता है। मैंने बता दिया कि कैसे प्रश्न बनते हैं। इन्हें हम अभिलंब, इन्हें हम आपतित किरण, इन्हें हम परावर्तित किरण, और अभिलंब आपतित के बीच में आपतन कोण और परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच में परावर्तन कोण बनता है। प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रकाश करते समय दूसरे माध्यम की सीमा पर अपने रेखीय पथ से विचलित होने की घटना का प्रकाश को अपवर्तन कहते हैं। देखिए किरण इस तरह आ रही थी, यहाँ पे देखिएगा किरण ये सीधी आ रही है, लेकिन इधर सीधे न जाकर ये हल्का सा तिरछा हो गई। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि दूसरे माध्यम की सीमा पर अपने रेखीय पथ से विचलित होती है। तो जब इस तरह कोई रेखा विचलित होती है तो इसे हम कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन, इन्हें हम कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन। अब हम बात करेंगे प्रकीर्णन के बारे में। प्रकीर्णन, प्रकीर्णन तो ध्यान से समझिएगा। जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें अति सूक्ष्म आकार के कण जैसे धूल व धुएँ के कण, वायु के अणु आदि विद्यमान हों, इन कणों के द्वारा प्रकाश के कुछ भाग सभी दिशाओं में फैल जाते हैं। इस घटना को प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। आपसे पेपर में पूछा जाता है आकाश का रंग नीला होने का कारण क्या है, तो आकाश का रंग नीला होने का कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। पूछा जाता है कि सुबह के समय या शाम के समय में पूरा मौसम लाल आकाश के सूरज के समय दिखाई देता है, तो इसका कारण क्या है? इसका कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। क्योंकि प्रकाश पड़ते ही ये जो छोटे-छोटे कण होते हैं इस पर जब प्रकाश पड़ता है तो ये कण के प्रकाश में फैला देते हैं और इसी प्रक्रिया को हम प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। प्रकाश का वेग निर्वात में तीन गुणे दस के पावर आठ, ये पावर है दोस्त क्योंकि पावर नहीं लग पाता है टाइपिंग में, तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर सेकंड होता है, जो कि सभी माध्यमों में प्रकाश की चाल से सर्वाधिक है। पूछा जाए कि प्रकाश की चाल सबसे ज़्यादा किसमें होती है, तो उस होती है निर्वात में, जो कि होती है तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर सेकंड। और प्रकाश के सबसे छोटे जो कण होते हैं, प्रकाश के सबसे छोटे कण जो होते हैं उन्हें हम फोटान कहते हैं, उन्हें हम फोटान कहते हैं।
आगे है कि प्रकाश की गति को, प्रकाश की गति को किसने मापा? तो प्रकाश की गति को, प्रकाश के गति का मापन रोपन, रोमर ने, दोस्तों टाइपिंग में थोड़ा मिस्टेक हुआ है, प्रकाश के गति का मापन रोमर नामक वैज्ञानिक ने किया था। याद रखना है, अगली बार railway में पूछा गया था कि प्रकाश की गति का मापन किसने किया, तो रोमर नामक वैज्ञानिक ने किया था सबसे पहले, ये आपको ध्यान में रखना है। आगे हम बात करेंगे हम लेंस। लेंस लेंस कितने प्रकार के होते हैं? तो लेंस दो प्रकार के होते हैं, उत्तल लेंस, अवतल लेंस। अब कोई ये नहीं कहेगा तीन प्रकार के होते हैं कि अवतल और उत्तल और समतल। मुख्यतः लेंस दो प्रकार के होते हैं, उत्तल लेंस और अवतल लेंस। एक एक पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं। पहले उत्तल लेंस के बारे में समझेंगे। जो लेंस बीच में मोटे तथा किनारे पर पतले होते हैं, बीच में मोटे तथा किनारे पर पतले होते हैं, वह उत्तल लेंस कहलाते हैं। और उत्तल लेंस तीन प्रकार के होते हैं। ये तीनों जानना जरूरी नहीं है, केवल ये जानना जरूरी है कि बीच में मोटे और किनारे जो पतले होते हैं उन्हें हम उत्तल लेंस कहते हैं। अवतल लेंस, जो लेंस बीच में पतले और किनारे पर मोटे होते हैं उन्हें हम अवतल लेंस कहते हैं या कहलाते हैं। ये भी अवतल लेंस तीन प्रकार के होते हैं। लेंस की जो क्षमता का मात्रक होता है, लेंस की क्षमता का मात्रक होता है डायोप्टर। लेंस की क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है। और लेंस की फोकस दूरी का कभी-कभी सूत्र पूछ लिया जाता है, तो इसका होता है one upon B minus one upon U बराबर वन अपान एफ। ये भी आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करेंगे निकट दृष्टि दोष का। तो जिस व्यक्ति के <coughs> सॉरी मित्र, इसमें व्यक्ति पास के चीज़ों को तो स्पष्ट रूप से देख लेता है या देख पाता है, किंतु दूर स्थित वस्तुओं को देखने में उसे कठिनाई होती है। इसके निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग होता है। निकट दृष्टि दोष में आपको क्या करना है या कैसे समझना है कि जो वस्तु निकट की वस्तु देख ले, निकट की वस्तु देख ले और दूर की वस्तु ना देख पाए, वहाँ पे होता है निकट दृष्टि दोष। यहाँ पर अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। इसका बिल्कुल अपोजिट होता है दूर दृष्टि दोष। कहने का मतलब एक ट्रिक से भी समझ सकते हैं, जहाँ पर लोग दूर की वस्तु, दूर की वस्तु स्पष्ट देख लें और निकट की वस्तु स्पष्ट ना देख पाएँ, उन्हें कौन सा दोष होता है? दूर दृष्टि दोष होता है। और दूर दृष्टि दोष में उत्तल लेंस का प्रयोग होता है, ये भी आपको याद रखना है। आप इसे पढ़ भी सकते हैं, मैंने बता दिया। आगे एक एक पॉइंट और देख लेते हैं क्योंकि वीडियो लंबा जाने वाला है।
प्रकाश का वर्ण विक्षेपण क्या है? पूछा जाता है कि विक्षेपण किसे कहते हैं। तो प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, जब कोई सफेद प्रकाश किसी भी, किसी भी पारदर्शी माध्यम से गुजरता है तो वह सात अलग-अलग रंगों में बट जाता है और इसी प्रक्रिया को हम प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। जब कोई प्रकाश <coughs> सॉरी मित्र पारदर्शी माध्यम से गुजरता है तो वह सात रंगों में विभाजित होता है। यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने इसलिए इसे लगाया है, उन्हें हम वर्ण विक्षेपण कहते हैं। और इन्हीं रंगों, इन्हीं रंगों या इन्हीं रंगों की इस बैंड को हम स्पेक्ट्रम कहते हैं। पूछा जाता है कभी-कभी, इन्हों र-, इन्हीं रंगों के इस बैंड को हम स्पेक्ट्रम कहते हैं। इसका सबसे जो महत्वपूर्ण उदाहरण है, पूछा जाता है कि अन-, इंद्रधनुष, इंद्रधनुष किसके कारण होता है, तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण इंद्रधनुष का सात रंगों में दिखाई देता है। इसका करेक्ट आंसर आप समझ जा रहे हैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं दोस्त। आगे आपको बता दूं, इनमें सात रंग कौन-कौन से होते हैं? बैगनी, आसमानी, नीला, हरा, पीला, नारंगी, लाल। ये सभी आपको याद करना है और इसका नोट्स जरूर बनाना है, क्योंकि इतना आसान नहीं है दोस्त किसी को सिलेक्शन लेना कि आप बस पढ़कर चले जाएं। अगर नोट्स आप बनाएंगे, सपोर्ट करेंगे तो मैं पूरा एक एक पॉइंट लेकर आऊँगा जो आपके लिए रामबाण साबित होना साबित होगा और आप टॉप रैंक तक पहुँचेंगे, ये मेरा दावा है। तो चलिए आगे देख लेते हैं। अब हम बात करेंगे वर्णांधता की। यह एक अनुवांशिकी बीमारी होती है जिसमें व्यक्ति को लाल तथा हरे रंगों में अंतर करने में, उन्हें पहचानने में कठिन होती है। वह लाल और हरे रंग नहीं पहचान पाते हैं, उन्हें हम वर्णांधता कहते हैं। अनुवांशिकी बीमारी उन्हें कहते हैं, या इनके माता-पिता या उनके पूर्वज में जो बीमारी होती है वह उनके बच्चों में भी होती चली आती है, उन्हें हम अनुवांशिकी बीमारी कहते हैं। और वर्णांधता उन्हें कहते हैं जो लाल और हरे रंगों को ना पहचान सकें। दोस्तों अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे हमारा तो इसी तरह आपको हंड्रेड परसेंट की क्लास मिलेगा और इसका पीडीएफ भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। आपका सपोर्ट ही हमारे लिए मोटिवेशन है दोस्त, इसलिए आप ज़रूर सपोर्ट करिएगा। और इसका पीडीएफ आपको हमारे एक टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा जिसपे इक्यावन सौ प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं, जिसका नाम है exam guruji by arvind sir. मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, आप जाकर वहां से आसानी से जुड़ सकते हैं। तो बस दोस्तों ये आपको याद रखना, नीचे हम अभी प्रश्न कुछ हैं, अब इसके प्रैक्टिस में उसको प्रैक्टिस सॉल्व करवा रहा हूँ। पहला प्रश्न है, प्रकाश की किरण गमन करती है। तो प्रकाश की किरण जो गमन करती है वह सीधी रेखा में करती है। इसका करेक्ट आंसर कि टेढ़ी रेखा में, कि किसी भी दिशा में, कि डी। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट आपको इसका उत्तर देना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सीधी रेखा में, जो कि ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा।
प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है, सबसे कम प्रकाश का वेग किसमें होता है? इसका उत्तर आपको फटाफट देना है, इसका उत्तर आपको देना, इसका उत्तर आपको देना है। तो प्रकाश का जो वेग सबसे न्यूनतम होता है वह तरल पदार्थ में होता है, जैसे कि जल, तेल, ये सभी में प्रकाश का वेग सबसे न्यूनतम होता है और सबसे अधिकतम निर्वात में होता है। मोटर गाड़ी के चालक के सामने जो होता है, चालक के जो सामने लगा होता है, अगर जहाँ यहाँ पे चालक बैठा है तो इधर जो सामने छोटा सा शीशा लगा होता है वह उत्तल दर्पण होता है। और हेडलाइट में जो छोटा सा हेडलाइट होता है वहाँ पर भी दोस्त कौन सा उत्तल दर्पण लगा होता है। लेंस की जो क्षमता का एसआई मात्रक होता है, मैंने बता दिया कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है, डायोप्टर, जो कि ऑप्शन नंबर ये सही है। प्रकाश के किरणों के समूह को क्या कहते हैं? तो प्रकाश के किरणों के समूह को हम किरण पुंज कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उत्तल लेंस को क्या कहते हैं? तो उत्तल लेंस को हम अभिसारी लेंस कहते हैं, याद रखना है। उत्तल लेंस को हम एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, पेपर में पूछा जाता है उत्तल लेंस को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, तो वह होता है अभिसारी लेंस। और अवतल लेंस को भी एक अन्य नाम से जाना जाता है, वह होता है अपसारी लेंस। क्या होता है? अपसारी लेंस। ये हर पॉइंट याद रखना है। निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता है? जल, कांच, प्लास्टिक तीनों का प्रयोग किया जाता है, लेकिन मिट्टी का नहीं किया जाता है। किस दर्पण से हमेशा वस्तु को बस, किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है? छोटा प्रतिबिंब केवल केवल बनता है उत्तल दर्पण से, क्योंकि जो गाड़ियाँ चलती हैं या आप, आपके पास मोटरसाइकिल है जो पीछे बैक शीशा लगा है, वहाँ पे हर वक्त जो चित्र बनता है वह छोटा ही बनता है। फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्यक होता है किससे? तो वह होता है उत्तल लेंस से। फोटोग्राफी में जो कैमरा से फोटो खींचा जाता है उसमें कौन सा लेंस लगा होता है? तो उत्तल लेंस लगा होता है। एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है तो वक्रता त्रिज्या क्या होगी? आपको याद रखना है फोकस दूरी की, फोकस दूरी जो होती है वक्रता त्रिज्या की कितनी होती है? दूना होती है, दुगनी होती है। तो फोकस दूरी की वक्रता त्रिज्या क्या होगी? तो वह कितनी होगी दोस्त? 10 का अगर होगा तो 20 और 20 होगा तो 40, ये आपको याद रखना है। किस लेंस के द्वारा सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है? काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है तो इसका करेक्ट आंसर होगा अवतल लेंस के द्वारा।
एक उत्तल लेंस होता है, सभी जगह समान मोटाई, बीच में अपेक्षा। इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है क्योंकि मैं पढ़ा चुका हूँ आपको। और सोलर कुकर में प्रयोग किया जाता है, तो सोलर कुकर में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। ल उत्तल लेंस से बना प्रतिबिंब, उत्तल लेंस से बना प्रतिबिंब कैसे होता है? वास्तविक और सीधा, कि वास्तविक और उल्टा, कि वास्तविक और सीधा। इसका भी कमेंट आपको कमेंट इसका भी उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना। अगर आप नहीं देंगे तो मैं नीचे इसका कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा उत्तर, लेकिन आपको इसका उत्तर देना है। निर्वात में प्रकाश की चाल क्या है? तो निर्वात में प्रकाश की चाल बता दिया गया है कि सबसे ज़्यादा होती है तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर सेकेंड होती है। दोस्तों अगर इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना होगा, वहां पर आपको मिल जाएगा। अगर आप प्रतिदिन इसी तरह क्लास पाना चाहते हैं तो कृपया आप हमारा सपोर्ट कीजिए, क्योंकि आपका सपोर्ट ही हमारे लिए मोटिवेशन है। और बस अगर आप लोग सपोर्ट करते रहेंगे तो हंड्रेड परसेंट है TOPIC WISE आपको science की, मैथ की और प्लस हिंदी की क्लास भी मिलती रहेगी, प्लस प्रैक्टिस सेट भी मिलता रहेगा। दोस्त बस इसमें मैं बता दूं आपको 2000 व्यू प्लस से 500 लाइक होना ज़रूरी है, क्योंकि जब ये होगा तभी दूसरा वीडियो science का आने वाला है। क्योंकि मैं आपके लिए समय निकालूंगा, टाइपिंग करूंगा, तो आपका भी दायित्व बनता है कि इतने लोगों तक पहुंचाना। अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल आप सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्त। अगर नहीं अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में बताना कि मैंने क्या गलती की आपके लिए। दोस्तों बस जीत के खातिर जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो वैसा ही खून चाहिए, या आसमान भी आएगा ज़मीन पर, बस इरादों में जीत की गूंज होनी चाहिए, इरादों में जीत की गूंज होनी चाहिए। हंड्रेड परसेंट आपको 2022 में गवर्नमेंट जॉब मिलेगी अगर आप हमारे साथ जुड़े हैं और तन मन से पढ़ रहे हैं। इसका पीडीएफ आप ज़रूर ले लीजिएगा, शाम तक ज़रूर मिल जाएगा। तो मिलेंगे एक दूसरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।